हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। Welcome to my channel success junction, एक कदम सफलता की ओर। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए top 25 current affairs question with detail information. एक एक प्रश्न की डिटेल में आपको जानकारी दी जाएगी, जिससे अगर उस प्रश्न से संबंधित कोई और भी प्रश्न पूछा जाता है तो वह प्रश्न भी आपका गलत नहीं होना चाहिए। ठीक है, ये प्रश्न किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो rrb ntpc और जो बैंक्स का एग्जाम होता है, एसएससी और एमपी पुलिस की जो वैकेंसी आ गई हैं, उन सब के लिए ये सारे के सारे प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। तो आइए बिना समय गंवाए हुए चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए, क्योंकि अब जो रेलवे का एग्जाम आने वाला है, आपको उन एग्जाम पेपर्स में ये सारे सवाल आपको दिखने वाले हैं और हम 25 25 करके बहुत सारे प्रश्न आपके लिए लेकर के आने वाले हैं। तो चलिए पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो यह है आपका पहला प्रश्न। प्रश्न नंबर एक कह रहा है, हाल ही में जारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति ने किस नीति को प्रतिस्थापित किया है? राष्ट्रीय शिक्षा नीति से प्रश्न आपके प्रश्न पत्र में देखने को मिलने ही वाले हैं, आप गारंटेड लिख करके रख लीजिए। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा 1986 की जो शिक्षा नीति थी उसको प्रतिस्थापित कर दिया है अभी हाल ही में जो 2020 में नई शिक्षा नीति जो आई है। अब आपको हम पूरी जानकारी देते हैं नई शिक्षा नीति के बारे में। तो देखिए, हाल ही में जारी नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति ने 1986 की शिक्षा नीति को प्रतिस्थापित कर दिया है। नई शिक्षा नीति के जो अध्यक्ष हैं, जो मसौदा समिति के अध्यक्ष हैं, वो के कस्तूरी रंगन हैं। आपसे पूछा जा सकता है। देखिए, अगर हम चाहते तो इसी एक प्रश्न में 4 से 5 प्रश्न बना करके अपनी वीडियो को लंबी कर सकते थे, लेकिन नहीं, हमको एक ही प्रश्न में आपको बहुत सारी जानकारी देनी है। तो ये प्रश्न अलग से बनकर के आएगा कि नई शिक्षा नीति के अध्यक्ष कौन है, तो के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में ये नई शिक्षा नीति जारी की गई है। अब देखिए, यह जो नई शिक्षा नीति है, अभी तक टेन प्लस टू के आधार पर शिक्षा चल रही थी, अब five plus three plus three plus four के आधार पर शिक्षा पद्धति कार्य करेगी। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि टेन प्लस टू के स्थान पर कौन सी शिक्षा पद्धति लागू हो गई, तो five plus three plus three plus four ये शिक्षा पद्धति लागू हो गई है। डिटेल जानकारी अगर आपको दें तो 2 साल के लिए छोटा बच्चा जो होगा उसको आंगनबाड़ी में पहले पढ़ाया जाएगा, उसके बाद क्लास 1 2 3 बाकायदा बाकी सब चीज़ें वैसे की वैसे ही चलने वाली हैं। ठीक है, चलिए आगे की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, स्कूल बैग नीति 2020 के अनुसार बच्चे के स्कूल का वजन अब कितना होना चाहिए? तो इसका आंसर है बच्चे के वजन का 10% ही वजन होगा स्कूल बैग का। अभी तक क्या होता था कि बहुत सारा वजन आपके स्कूल बैग में भर दिया जाता था और बच्चा मतलब जैसे वैसे ही बच्चे कुपोषण के ज़्यादातर बच्चे कुपोषण के शिकार हैं, ऐसा ज़माना चल रहा है, खाना पीना वैसे भी इतना अच्छे उच्च कैटेगरी का नहीं मिल रहा है, ठीक है, ऊपर से इतना वजन लाद दिया जाता तो बच्चे एकदम झुक से जाते थे। तो इस बात को देखते हुए यहाँ पर नई जो नीति लाई गई है स्कूल बैग नीति 2020, इसके अनुसार बच्चे का वजन जो है उसके वजन का 10% वजन ही स्कूल बैग के वजन का होगा। अब देखिए एनईपी 2020 के अनुसार कक्षा 5 तक की शिक्षा मातृभाषा में ही होनी चाहिए और कक्षा 6 से कोडिंग भी सिखाई जाएगी, यानी कि कोडिंग भी अब बच्चों को सिखाई जाने लगेगी कक्षा 6 के बाद से ही। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 3 की ओर चलते हैं।
तो ये भी आपका एनईपी से संबंधित है कि परख का पूर्ण रूप क्या है, आपसे पूछा जा सकता है, या तो परख का पूर्ण रूप पूछ लेंगे, नहीं तो भी दिल्ली पुलिस में पूछा गया कि परख में जो है के का फुल फॉर्म क्या है, अर्थात के का मतलब क्या है, ये ऐसे पूछा गया है। तो पूरी जानकारी आइए हम आपको देते हैं। देखिए परख का फुल फॉर्म है performance assessment review and analysis of knowledge for holistic development. एक एक शब्द का अलग अलग अर्थ है, तो ये सारे शब्द के अर्थ आपसे अलग अलग पूछे जा सकते हैं। जैसा कि अभी जो दिल्ली पुलिस का एग्जाम हुआ है उसमें आपसे पूछा गया था कि परख में के का अर्थ क्या है, तो के का अर्थ यहाँ पर नॉलेज है। तो ऐसे ही एक ही शब्द आपसे पूछा जाएगा और आपको पूछा जाएगा कि इसका अर्थ क्या है परख में। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर चार की ओर चलते हैं। तो ये प्रश्न नंबर चार, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के लिए चयन समिति का प्रमुख कौन था, ये आपसे पूछा गया है। और अभी हाल ही में राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 29 अगस्त को दिए गए हैं। ठीक है, तो बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है राष्ट्रीय खेल पुरस्कार, तो उससे संबंधित जो भी प्रश्न आएंगे उनके बारे में भी हम आपको जानकारी देंगे। स्पोर्ट के लिए एक हम अलग से वीडियो लाने वाले हैं, कल आपको वो वीडियो मिल जाएगी। तो उसकी लगभग 25 top 25 प्रश्न होंगे, उनसे बाहर प्रश्न जाने की संभावनाएं बहुत ही कम रहेंगी। देखिए इसका आंसर है मुकुंदम शर्मा जो हैं, तो इन्होंने राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के लिए चयन समिति के प्रमुख का कार्यभार निभा रहा है। मतलब कि पहले स्पोर्ट के खिलाड़ियों की आपके पास में लिस्ट आ जाती है, फिर उसमें से आपको चुनना होता है कि राजीव गांधी किसको दिया जाएगा, अर्जुन किसको दिया जाएगा, सारे पुरस्कार किसको दिए जाएंगे। तो ये चयन समिति के जो प्रमुख हैं वो हैं मुकुंदम शर्मा। और राष्ट्रीय खेल पुरस्कार उनतीस अगस्त को प्रदान किए जाते हैं मेजर ध्यानचंद्र की याद में। ठीक है, अब देखिए आपसे पूछा जा सकता है कि मेजर ध्यानचंद की आत्मकथा का नाम क्या है, तो मेजर ध्यानचंद की आत्मकथा का नाम है गोल। कई बार यह प्रश्न पूछा गया है टीसीएस के द्वारा, इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है आपके लिए। चलिए प्रश्न नंबर पाँच है, हाल ही में घोषित राष्ट्रीय खेल पुरस्कार में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किस पैरा एथलीट को मिला है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। पैरा एथलीट को यहाँ पर जो पुरस्कार दिया गया राजीव गांधी, वो पूछा गया है। तो मरियप्पन थंगावेलु, और ये कौन है? ये हाई जंपर हैं और पैरा एथलीट हैं, इसलिए इनको जो है ये पुरस्कार मिला है। तो पूरी जानकारी आपको हम देते हैं मरियप्पन थंगावेलु के बारे में। तो देखिए इन्होंने रियो पैरालंपिक जो 2016 में हुआ था उसमें गोल्ड मेडल जीता था हाई जंपर में। यह असम के सलेम जिले से आते हैं, यह एक हाई जंपर हैं। पांच लोगों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिए गए हैं। कौन कौन है? तो Rohit Sharma cricketer, Mariyappan Thangavelu high jumper हमने आपको बता दिया, रानी रामपाल जो है वो हॉकी कप्तान है भारत की, विनेश फोगाट एक रेसलर हैं और मनिका बत्रा टेबल टेनिस खेलती हैं। तो आपको पूरी जानकारी हमने दे दी और कौन सा प्लेयर किस खेल से संबंधित है यह भी आपसे पूछा जा सकता है। तो एक एक जानकारी हम आपको दे दे रहे हैं। अगर हम चाहते तो और प्रश्न भी बना सकते थे, लेकिन हमारा ध्येय है कि टाइम कम और जानकारी ज़्यादा। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर छः की ओर चलते हैं। तो प्रश्न नंबर छह है, किस वयोवृद्ध कोच को 2020 का प्रतिष्ठित द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया, लेकिन उसके ठीक एक दिन पहले उनका निधन हो गया था? ठीक है, तो ये कौन से वयोवृद्ध कोच हैं, इनके बारे में प्रश्न आपको रेलवे में देखने को मिलने ही वाला है। आइए बताते हैं।
तो पुरुषोत्तम राय एक कोच हैं जो कि कर्नाटक से आते हैं और एक एथलीट थे, यानी कि एथलीट कैटेगरी का उनको ये पुरस्कार दिया जाने वाला था, लेकिन ठीक एक दिन पहले उनकी मृत्यु हो गई। ठीक है, तो कौन थे वो? तो पुरुषोत्तम राय जो कि कर्नाटक से आते हैं। प्रश्न नंबर सात की बात करते हैं, रेलवे बोर्ड के पहले सीईओ कौन है? अब यहाँ से आपके रेलवे के करंट अफेयर के प्रश्न स्टार्ट हो गए हैं कि जो आपकी रेलवे में योजनाएं चली हैं, रेलवे ने क्या क्या किया है, ये सारे प्रश्न आपके लिए करंट अफेयर बहुत महत्वपूर्ण है रेलवे के एग्जाम ntpc और group d के लिए। देखिए तो रेलवे के पहले सीईओ कौन बने हैं? तो वीके यादव पहले सीईओ हैं। तो रेलवे बोर्ड की कमेटी में चार सदस्य होते, चार तो सदस्य होते हैं और एक सीईओ होता है। तो जो सीईओ अभी वीके यादव बने हैं और वीके यादव ही रेलवे बोर्ड के चेयरमैन भी हैं, ये भी आप जान लीजिए। कुछ दिन पहले ही उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और बताया था कि रेलवे का जो फेज़ टू है ntpc का, वो भी आपका 16 जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर आठ की ओर चलते हैं। तो प्रश्न आठ है, सरकार ने रेलवे को नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन रेलवे प्राप्त करने का लक्ष्य कब तक के लिए निर्धारित किया है? तो इसका आंसर है 2030 तक। यानी कि अभी जो डीजल की जो, जो, जो भी आपके डीजल वाले इंजन चल रहे हैं वो सारे डीजल वाले इंजन बंद हो जाएंगे और सिर्फ इलेक्ट्रीफाइड यानी कि इलेक्ट्रिक इंजन ही चलेंगे और प्रदूषण मुक्त हो जाएगा रेलवे। तो 2030 तक लक्ष्य रखा है और उम्मीद है कि प्राप्ति कर लिया जाएगा। देखिए कुछ अन्य टारगेट भी रखे हैं रेलवे ने, वो भी हम आपको बता देते हैं और ये प्रश्न आपसे पूछे ही जाएंगे। तो देखिए 2027 तक एक सौ इक्यावन नई ट्रेनें जो कि प्राइवेट ट्रेन चलाने का लक्ष्य रखा गया, जैसे तेजस जैसी ट्रेनें चालू की गई हैं। 2023 तक पूर्वोत्तर राज्य की राजधानियों को रेल नेटवर्क से जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। जो आप कहते हैं मणिपुर की बात कर लेते हैं, मेघालय की बात कर लेते हैं, नागालैंड की बात कर लेते हैं, यहाँ अभी क्या हुआ है कि रेलवे की लाइनें जो है नहीं पहुँच पाई हैं। तो 2023 तक यहाँ पर लक्ष्य रखा गया कि ये सभी राजधानी रेलवे के द्वारा जोड़ दी जाएँ। उसके बाद 2023 तक ही सभी ब्रॉड गेज पटरियों को विद्युतीकृत करने का लक्ष्य रखा गया है। तो विद्युतीकृत का हमने आपको बता दिया, 2030 तक भारत जो है, भारतीय रेलवे जो है प्रदूषण मुक्त हो जाएगा, यह हम आपको बता दिया है। तो देखिए 2023 तक सभी ब्रॉड गेज पटरियों को विद्युत से जोड़ देंगे तो 2030 तक का यह लक्ष्य भी प्राप्त किया जा सकता है। प्रश्न नंबर नौ की बात करते हैं। तो भारत की पहली किसान रेल को कहां से कहां तक के लिए रवाना किया गया? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, हंड्रेड परसेंट ये प्रश्न आपको देखने को मिलेगा रेलवे के एग्जाम में। इसका आंसर महाराष्ट्र के देवलाली से बिहार के दानापुर तक चालू किया गया। सात अगस्त को 1519 किलोमीटर की दूरी तय की गई है यह इस ट्रेन के द्वारा। प्रश्न नंबर दस की बात करते हैं तो भारतीय रेलवे बोर्ड ने किसके साथ स्वच्छता और पर्यावरण पर एक वेबिनार आयोजित किया है? तो इसका आंसर है यूएनईपी के साथ यहाँ पर एक वेबिनार आयोजित किया है स्वच्छता को लेकर के। जैसा कि भारतीय जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यहाँ पर आह्वान किया है कि रेलवे को भी स्वच्छ बनाना है हमें हर हाल में, तो यूएनईपी की सहायता से रेलवे बोर्ड ने एक स्वच्छता पर्यावरण पर वेबिनार आयोजित किया। देखिए संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना 5 जून 1972 को की गई थी और इसका मुख्यालय जो है वो नैरोबी केन्या में है। तो यूएनईपी जो है वो आपका संयुक्त राष्ट्र का एक उपक्रम है और इसकी स्थापना 5 जून 1972 को की गई थी। आपसे पूछा जा सकता है यूएनईपी का मुख्यालय तो नैरोबी केन्या में स्थित है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
तो ये है प्रश्न ग्यारह, भारतीय रेलवे की पहली रोल ऑन रोल ऑफ सेवा किस रेलवे जोन में शुरू की गई है? तो इसका आंसर है दक्षिण पश्चिम रेलवे ने चालू की है रोल ऑन और रोल ऑफ सेवा। भारतीय रेलवे में अठारह जोन है, जैसा कि आपको पता ही है। दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय हुबली में है। देखिए रोल ऑन रोल ऑफ सेवा क्या होती है, तो अगर आपने कभी देखा होगा कुछ ट्रेनें ऐसी होती हैं जिनके ऊपर कोई डिब्बे विब्बे नहीं लगे रहते हैं, सिर्फ मतलब एकदम प्लेन होती है। उनके ऊपर क्या करते हैं कि जो आपका ट्रक होता है, ट्रक में सामान भरा होता है, तो उस ट्रक को उस ट्रेन के ऊपर चढ़ा दिया जाता है। तो इससे क्या होता है कि प्रदूषण भी कम होता है और जो सामान होता है वो भी एक स्थान से दूसरे स्थान तक बड़ी आसानी से पहुंच जाता है। तो ये है रोल ऑन रोल ऑफ, यानी रो रो सेवा भी इसको कहते हैं। चलिए प्रश्न नंबर बारह की ओर चलते हैं। तो प्रश्न नंबर बारह है, किस कोच फैक्ट्री के द्वारा कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए पोस्ट कोविड कोच विकसित किए गए हैं? तो कोविड नाइन्टीन से संबंधित यह प्रश्न है रेलवे का, तो दोनों तरफ से महत्वपूर्ण हो जाता है। एक तो रेलवे का प्रश्न है, दूसरा कोविड नाइन्टीन से है। तो इसका आंसर है कपूरथला ने ये कोच जो है वो चालू किए हैं, पोस्ट कोविड कोच जिनका नाम दिया गया है। तो कपूरथला पंजाब राज्य में स्थित एक कोच फैक्ट्री है। वंदे भारत ट्रेन का निर्माण चेन्नई की इंटीग्रेटेड कोच फैक्ट्री में हुआ था। तो कपूरथला तो हमने आपको बता दिया, लेकिन यह प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि वंदे भारत ट्रेन का निर्माण कहाँ पर हुआ था, तो चेन्नई की जो इंटीग्रेटेड कोच फैक्ट्री है वहाँ पर वंदे भारत ट्रेन का निर्माण हुआ था। चलिए प्रश्न नंबर तेरह की ओर चलते हैं। तो प्रश्न नंबर तेरह है, भारतीय रेलवे ने पहली बार सामान से भरी सूखी मिर्च विशेष पार्सल रेलगाड़ी को किस देश में भेजा है? तो इसका आंसर है बांग्लादेश रवाना किया भारतीय रेलवे ने पहली बार सामान से भरी सूखी मिर्च की रेलगाड़ी। अब देखिए जो भी काम भारतीय रेलवे ने पहली बार किया है वह आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो देखिए हम आपको पूरी जानकारी देते हैं। तो यह ट्रेन आंध्र प्रदेश के गुंटूर से सूखी मिर्च को भरकर बांग्लादेश के बेनीपोल के लिए रवाना हुई। इस ट्रेन में तीन सौ चौरासी टन सूखी मिर्च भरी हुई थी। तो कितनी टन? तीन सौ चौरासी टन। कहाँ से कहाँ तक? तो आंध्र प्रदेश के गुंटूर से बांग्लादेश के बेनीपोल के लिए रवाना हुई थी। चलिए प्रश्न नंबर चौदह की ओर चलते हैं। top 25 प्रश्न आपको यहाँ पर कराए जा रहे हैं। तो प्रश्न नंबर चौदह है, हाल ही में चर्चित डेक्कन क्वीन एक्सप्रेस किन दो स्टेशनों के बीच चलती है जो देश की पहली सुपरफास्ट ट्रेन भी थी? तो देखिए यह बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि अभी हाल ही में यह न्यूज़ में रही है यह ट्रेन डेक्कन क्वीन। तो इसका आंसर है मुंबई से पुणे के बीच चलती है डेक्कन क्वीन। अब हम इससे संबंधित बहुत सारी आपको जानकारी देने वाले हैं जो कि आपसे रेलवे के एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए डेक्कन क्वीन भारत की सबसे पुरानी ट्रेन है जो कि एक जून 1930 को मुंबई से पुणे के बीच चली थी। तो सबसे पुरानी ट्रेन कौन सी है? डेक्कन क्वीन। कब चली थी? एक जून 1930 को यह ट्रेन चली थी। अब देखिए सुपरफास्ट ट्रेनों की बात करें तो गतिमान एक्सप्रेस भारत की सबसे तीव्र गति से चलने वाली ट्रेन है। अब आप कह रहे होंगे लेकिन वंदे भारत क्या है? तो देखिए वंदे भारत की स्पीड जो है गतिमान से तेज है, लेकिन अभी तक वंदे भारत ने अपनी उस स्पीड को प्राप्त नहीं किया है। जो आपकी गतिमान एक्सप्रेस है वो 160 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल सकती है, वंदे भारत 180 से चल सकती है, लेकिन वंदे भारत ने अभी 180 किलोमीटर की स्पीड नहीं प्राप्त की है। तो अभी सबसे तेज़ चलने की बात करते हैं, अगर वर्तमान में सबसे तेज़ चलने वाली बात करते हैं तो गतिमान एक्सप्रेस ही आपको आंसर देना पड़ेगा। चलिए प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर चलते हैं।
आईआरसीटीसी ने गोल्डन चैरियट ट्रेन के लिए किस राज्य पर्यटन विकास निगम के साथ समझौता किया है? तो गोल्डन चैरियट जो ये ट्रेनें होती हैं ये होती हैं पर्यटन के लिए, और आईआरसीटीसी आपका पर्यटन के लिए महत्वपूर्ण कार्य करता है। तो इसका आंसर है कर्नाटक राज्य सरकार के साथ में यहाँ पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। अब देखिए आपको हम बताते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है आपके लिए आगे की जो जानकारी हम दे रहे हैं। भारत में कुछ विशिष्ट ट्रेन जो है पर्यटकों के लिए चलाई गई हैं। सबसे पहले सबसे पहले जो है महाराजा एक्सप्रेस 2010 जो कि राजस्थान से मध्य प्रदेश के बीच में चलती है, स्पेशली फॉर पर्यटकों के लिए ही यह ट्रेन चलाई जाती है, टूरिज्म के लिए। दूसरी ट्रेन की बात करते हैं तो सबसे पुरानी पैलेस ऑन व्हील्स जो है उन्नीस सौ बयासी में चालू की गई, राजस्थान में यह चलती है पैलेस ऑन व्हील्स। उसके बाद जो आपकी ट्रेन गोल्डन चैरियट जिसकी हम बात कर रहे हैं तो 2008 में यह प्रारंभ की गई और कर्नाटक के राज्यों में जितने भी आपके स्टेशन हैं उन राज्यों में आपको घुमाती है गोल्डन चैरियट। उसके बाद रॉयल ओरिएंट की बात करें उन्नीस सौ चौरानवे में चली थी और गुजरात में यह ट्रेन चलती है रॉयल ओरिएंट। तो इतनी सारी ट्रेनें जो हैं वो टूरिज्म के लिए स्पेशली चल रही हैं, क्योंकि यह पेपर आपका railway NTPC group D में यह प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण बनकर के आपके सामने आ सकता है, तो इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिए, बार बार इस वीडियो को देख लीजिएगा पेपर देने जाने से पहले। प्रश्न नंबर 16 की बात करते हैं, भारतीय रेलवे अंजी खाद नाम से देश का पहला केबल स्टे ब्रिज की किस राज्य के और केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित कर रहा है? यानी कि अंजी खाद नाम से एक जो है केबल स्टे ब्रिज बनाया जा रहा है, तो किस राज्य में बनाया जा रहा है? तो इसका आंसर है जम्मू कश्मीर में बनाया जा रहा है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि जम्मू कश्मीर को अभी हाल ही में केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया है, तो यहाँ बनने वाला जो ये ब्रिज है बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए। देखिए भारतीय रेलवे केबल पर आधारित एक ब्रिज जिसका नाम अंजी खाद रखा गया है, जम्मू कश्मीर में चेनाब नदी के ऊपर तीन सौ इकतीस मीटर की ऊंचाई पर बना रहा है। और बात करते हैं तो विश्व की सबसे जो ऊंचा रेलवे ब्रिज है वो भी चेनाब नदी पर ही जम्मू कश्मीर में ही बना है, तीन सौ उनसठ मीटर का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज है विश्व का। ठीक है, तो अंजी खाद को याद रखिएगा, अंजी खाद जो बन रहा है आपका रेलवे ब्रिज कहाँ पर है? तो जम्मू कश्मीर में है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर सत्रह है, भारतीय रेलवे द्वारा संचालित सबसे लंबी रेलगाड़ी 2.8 किलोमीटर का नाम क्या रखा गया है? तो यह एक मालगाड़ी है और अभी भारतीय रेलवे ने चालू किया 2018 में, तो इसका नाम रखा गया है शेषनाग। तो पूरी जानकारी हम आपको बता देते हैं, भारतीय रेलवे द्वारा संचालित यह ट्रेन मालगाड़ी है। अब देखिए एक प्रश्न आपसे पूछा जाता है तो भारतीय रेलवे ने 12000 हॉर्स पावर वाला एक रेलवे इंजन भी विकसित किया है जिसे डब्ल्यू ए जी ट्वेल्व नाम दिया गया है। अभी जो एग्जाम हुआ है दिल्ली पुलिस का टी सी एस ने कराया था, वहां पर यह प्रश्न पूछा गया, तो अतिरिक्त जानकारी के रूप में हमने यह प्रश्न आपकी इस वीडियो में ऐड कर दिया है। तो बहुत सारे प्रश्न जो कि पेपर में आ चुके हैं और आपके रेलवे में आएंगे, वे सारे प्रश्न भी हम इसमें ऐड कर रहे हैं। प्रश्न नंबर अठारह की ओर चलते हैं। भारतीय रेलवे का पहला प्रिंटिंग प्रेस हेरिटेज गैलरी कहां पर खोला गया है? तो इसका आंसर है मुंबई में खोला गया है भारतीय रेलवे का पहला प्रिंटिंग प्रेस हेरिटेज गैलरी। देखिए, और भारत में प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत किसने की थी? तो पुर्तगाली लोग भारत में प्रिंटिंग प्रेस लेकर के आए थे। यह आपका इतिहास का प्रश्न बन सकता है, तो हमने यहाँ पर ऐड कर दिया है। प्रश्न नंबर उन्नीस की ओर चलते हैं।
बहुत जल्द हम यहाँ पर स्पोर्ट के प्रश्न आपके लिए लेकर के आने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम्स में आएंगे ही आएंगे। तो किस रेलवे स्टेशन पर लॉकडाउन के दौरान स्क्रीनिंग और निगरानी में तेजी लाने के लिए रोबोट कैप्टन अर्जुन तैयार किया गया था? तो इसका आंसर है पुणे रेलवे स्टेशन पर रोबोट कैप्टन अर्जुन तैनात किया गया था। अब देखिए, पूछा जा सकता है पुणे किस नदी के किनारे है, तो पुणे जो है वो मोथा नदी के किनारे स्थित है। पुणे में ही जानवरों का पहला अनाथालय खोला गया है। तो यह प्रश्न महत्वपूर्ण है, जानवरों का पहला अनाथालय कहाँ खोला गया है? तो पुणे में ही खोला गया है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर 20 है, कौन सा मेट्रो स्टेशन दिल्ली मेट्रो के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा मेट्रो नेटवर्क बन गया है? तो हैदराबाद मेट्रो जो है दूसरा सबसे बड़ा मेट्रो नेटवर्क बन गया है। तो पूरी जानकारी आपको देते हैं। भारत का पहला मेट्रो नेटवर्क कोलकाता मेट्रो है, जो कि उन्नीस सौ चौरासी में चालू किया गया था। कई बार यह परीक्षाओं में आया हुआ है। और भारत का सबसे बड़ा मेट्रो नेटवर्क दिल्ली मेट्रो है, यह भी आप ध्यान कर लीजिए। चलिए प्रश्न नंबर इक्कीस की ओर चलते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, मैं बार बार आपसे कह रहा हूं, इनको पढ़ करके जाइए, आपको एग्जाम में देखने को जरूर मिलेंगे। प्रवासी श्रमिकों को रोजगार प्रदान करने के उद्देश्य से रोजगार सेतु योजना किसके द्वारा चलाई गई है? अभी तक आपके रेलवे के करंट के प्रश्न चल रहे थे, अब यहाँ से आपकी योजनाओं से संबंधित प्रश्न चलेंगे, अलग अलग राज्य की योजनाएं। इसका आंसर है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा प्रवासी श्रमिकों को रोजगार प्रदान करने के उद्देश्य से रोजगार सेतु योजना चालू की गई है। कुछ अन्य योजनाएं जो आपके लिए महत्वपूर्ण है मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से, तो एक मास्क अनेक जिंदगी मध्य प्रदेश सरकार की योजना है। मध्य प्रदेश को ही नदियों का मायका भी कहते हैं और सोयाबीन प्रदेश जो है वो भी आपका मध्य प्रदेश ही है। और सोयाबीन का उत्पादन सबसे ज़्यादा भारत में होता है और भारत में भी पंचानवे परसेंट जो उत्पादन है वो आपका मध्य प्रदेश में ही होता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो ये रहा प्रश्न नंबर बाईस, भूमिहीन किसानों को फल ऋण देने के लिए, फसल ऋण देने के लिए बलराम योजना किस राज्य सरकार द्वारा चालू की गई? तो उड़ीसा राज्य सरकार द्वारा बलराम योजना चालू की गई है। अब उड़ीसा की कुछ और योजनाएं हैं जो महत्वपूर्ण हैं, तो सुमंगल योजना, गरिमा योजना, निर्माण कुसुम योजना, कालिया योजना उड़ीसा सरकार की महत्वपूर्ण योजनाएं हैं और यह योजनाएं आपके प्रश्न पत्र में देखने को मिलेंगी ntpc का जो अट्ठाईस से एग्जाम स्टार्ट होने वाला है और एमपी पुलिस के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। प्रश्न नंबर तेईस की बात करते हैं तो मिशन इंद्रधनुष अभियान किस अभियान केंद्र सरकार द्वारा दो हज़ार चौदह में चालू किया गया है, यह अभियान किससे संबंधित है? तो पूरी जानकारी देते हैं और ये महत्वपूर्ण क्यों हो गया ये भी हम आपको बता दें। तो टीकाकरण से संबंधित है मिशन इंद्रधनुष अभियान। देखिए अभी हाल ही में इस अभियान का दूसरा संस्करण I am I two point zero प्रारंभ किया गया है, जिसमें आठ बीमारियों के विरुद्ध टीकाकरण किया जा रहा है। इस वजह से यह अभियान जो है महत्वपूर्ण हो गया है। तो प्रश्न नंबर चौबीस है, भारत का प्रथम हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र कहां पर खोला गया है? प्रथम शब्द जहां भी लगा मिल जाए तो आपको वो चीज़ अच्छे से पढ़ लेनी है। तो उत्तराखंड में चालू की गया है प्रथम हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र। देखिए उत्तराखंड की जो ग्रीष्मकालीन राजधानी है वो गैरसैंण है। कई बार यह प्रश्न आया हुआ है और महत्वपूर्ण है। होप पोर्टल एच ओ पी जो पोर्टल है वो भी उत्तराखंड ने ही चालू किया है और सौर स्वरोजगार योजना ये भी उत्तराखंड की है और जो मॉस गार्डन है वो भी आपका उत्तराखंड में है। इतनी सारी चीज़ें उत्तराखंड से महत्वपूर्ण बन सकती हैं और जो पारदर्शी सस्पेंशन ब्रिज है वो भी आपका उत्तराखंड में ही खोला जा रहा है। चलिए प्रश्न नंबर पच्चीस जो कि आखिरी प्रश्न है उसकी ओर चलते हैं।
तो ऑपरेशन वनीला किसके द्वारा चालू किया गया? बहुत महत्वपूर्ण है। तो भारतीय नौसेना के द्वारा ऑपरेशन वनीला चालू किया गया है। ऑपरेशन वनीला की बात करते हैं तो भारतीय नौसेना ने चालू किया। भारतीय नौसेना के कुछ अन्य जो हैं ऑपरेशन हैं उनके बारे में भी हम आपको बता दें तो ऑपरेशन समुद्र सेतु, सागर वन, सागर टू और सागर थ्री, ये भी भारतीय नौसेना द्वारा चलाए गए प्रमुख ऑपरेशंस हैं जो कि कोविड नाइन्टीन के दौरान चालू किए गए थे। देखिए ये चीज़ महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो कि हमने आपको करवा दिए हैं। अब आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबा दीजिए क्योंकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाया करेगी। तो subscribe, bell icon plus video को लाइक करना भी जरूरी है आपके लिए, जिससे हमको बहुत ही उत्साह मिलता है और नए नए क्वेश्चन लाने के लिए हमको उत्साह मिलता है। हम आपके लिए नए नए क्वेश्चन लेकर के आते रहेंगे। तो top 25 ये प्रश्न थे, एमपी पुलिस के लिए महत्वपूर्ण है और रेलवे के लिए भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण, एसएससी और बैंक्स के लिए भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो हम अगला इसका अगला जो चरण है 25 प्रश्न और लेकर के आने वाले हैं जो कि होंगे आपके स्पोर्ट के बहुत ही टॉप लेवल के जो क्वेश्चन होंगे, जिनको की परीक्षाओं में आना ही आना है, वे प्रश्न हम आपके लिए अगली वीडियो में लेकर के आने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, दोस्तों के पास शेयर जरूर कर दीजिएगा। जल्द ही मिलते एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।